तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung galaxy का एक हिडन फीचर या बोल सकते हैं हिडन टिप बताने वाला हूँ, जो कि बहुत ही काम की टिप है या बोल सकते हैं बहुत ही काम का यह फीचर है जो कि बहुत ही शानदार है। अगर आप इसको यूज करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत मजा आने वाला है। क्या यह हिडन फीचर है, कैसे अपन इसको यूज करेंगे, आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा तो यह समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ हिडन फीचर जो कि बहुत काम का है। तो दोस्तों यहाँ पर होता क्या है, हम यहाँ पर हमारे पास कोई जैसे कॉल की ऐप है या मैसेज की ऐप है या कैमरे की ऐप है, अगर हमें किसी एक पर्टिकुलर फीचर को यूज़ करना हो किसी भी ऐप का, लाइक मुझे आप मान लीजिए मुझे जैसे कॉल का है, मुझे इसका सिर्फ मुझे खोल के सीधा मिस कॉल में ही जाना है। बट क्या होता है, मैं पहले यहाँ पर क्लिक करूंगा, यहाँ क्लिक करने का रिसेंट में जाऊंगा, फिर डॉट थ्री डॉट्स में जाऊंगा, फिर यहाँ पर मुझे ये इस पर फिल्टर पे जाना होगा, फिर मुझे मिस कॉल वाला सिस्टम मिलेगा, तब जाके मिस कॉल पे पहुंच जाऊंगा। तो ये बहुत ज़्यादा लंबा मेथड होता है इस सब चीज़ के लिए। ऐसे ही अगर मुझे मान लो ये कैमरा खोल के डायरेक्ट वीडियो रिकॉर्डिंग करना है, तो मैं पहले कैमरे को ऑन करूंगा, फिर उसके बाद यहाँ वीडियो रिकॉर्डिंग पे जाऊंगा, तब जाके वो कैमरे पे ऑन होगा। तो ये बहुत ज़्यादा लंबा मेथड है। हम क्विकली किसी ऐप की एक फीचर को बहुत ही इजीली एक्सेस कर सकते हैं, कैसे, वही आपको मैं हिडन फीचर बता रहा हूँ। लाइक आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक यहाँ पर शॉर्टकट बना रखा है मिस कॉल का। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो मिस कॉल में पहुंच जाऊंगा। ऐसे ही एक सर्च का बना रखा है, सर्च के लिए चले जाऊंगा। ऐसे ही मैंने यहाँ पर क्रिएट कॉन्टैक्ट के लिए बना रखा है, तो सीधा क्रिएट कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन हो जाएगा। मतलब कि ये शॉर्टकट से बना के हुए हैं। सिंपली आप किसी भी ऐप का हिडन फीचर को यूज कर सकते हैं। लाइक ये मैंने कैमरे के लिए बना रखा है कि मुझे वीडियो लेना है, तो सिंपली मैं वीडियो पे जाऊंगा तो वीडियो पे ही ऑटोमेटिक आएगा, आप देख सकते हैं। ऐसे ही अगर मुझे फोटो क्लिक करना है तो फोटो पे जाऊंगा तो फोटो पे आ जाएगा। और ऐसे ही अगर मुझे इंटरनेट ब्राउज़र के न्यू टैब में जाना है तो न्यू टैब के लिए मुझे यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिक वो न्यू टैब पे चला जाएगा, आप देख सकते हैं। ऐसे ही अगर आपको न्यू सीक्रेट टैब पे जाना होगा तो वापस इस पे क्लिक करूँगा तो वो सीक्रेट टैब पे भी चला जाएगा। मतलब कि आप किसी भी ऐप की पर्टिकुलर फीचर को क्विकली एक्सेस कर सकते हैं विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग। कैसे, तो उसके लिए आपको करना क्या है, लाइक मुझे मान लो ये मुझे फ़ोन वाली ऐप का आपको शॉर्टकट को यूज़ करना है या कोई हिडन फीचर को, आपको उस पर क्लिक करना है तो इसके आपको तीन हिडन फीचर मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं मिस कॉल, सर्च और क्रिएट। अगर आपको मिस कॉल वाले फीचर को यूज़ करना है, आपको यहाँ थोड़ी प्रेस करके रखें और यहाँ पर डाल देंगे तो शॉर्टकट क्रिएट हो जाएगा, आप देख सकते हैं। ऐसे ही अगर आपको मैसेज पे करना हो तो मैसेज पे जाए, न्यू कन्वर्सेशन पे क्लिक करेंगे तो ये न्यू कन्वर्सेशन खुल जाएगी। जब भी आप इस पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक न्यू कन्वर्सेशन खुल जाएगी। तो ये ऐसे वर्क करता है। लाइक कैमरे का करना है तो कैमरे पे गए, फोटोज़ पे क्लिक करना है तो फोटोज़ पे आ जाएगी, वीडियोस पे बनाना है तो वीडियोस पे बना देंगे तो ये वीडियोस पे आ जाएगी। ऐसे ही अगर आपको बहुत सारी ऐप्स यहाँ पर मिल जाएंगी, जो जो ऐप सपोर्ट करती हैं आपको उस ऐप पर क्लिक करना है। तो आपको सिंपली करना क्या है, उस ऐप पे क्लिक करके जो भी शॉर्टकट है उसको यहाँ से ड्रैग करेंगे तो वो आपका शॉर्टकट यहाँ पर आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये बन चुका है। ऐसे ही अगर मुझे कोई सेटिंग पे आ रहा होगा, सेटिंग पे कुछ नहीं आ रहा, माई फाइल्स पे आ रहा होगा, रिसेंट फाइल्स का, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप यहाँ पर क्विक फीचर एक्सेस कर पाएंगे। तो बहुत ही कमाल का ये वाला फीचर है यार, मुझे तो बहुत पसंद है कि हमें कोई पर्टिकुलर देखना हो तो हम सिंपली उस पर क्लिक करके इजीली उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना कुछ दिया गया है। मैं सिंपली आपको फटाफट यहाँ पर सब ऐड करके बता देता हूँ, जिसको आप इजीली क्विकली कहीं भी यूज़ कर पाएंगे बहुत ही अच्छी तरह से, आप बोल सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लाइक ट्विटर पे है तो ट्विटर का कैप्चर, न्यू ट्वीट का ऑप्शन आ जाए, तो ऐसे ही आपको हर ऐप में ये मिलने वाला है। तो जिन जिन ऐप के लिए आपको बनाना है आप उसको उस पर क्लिक करना है, आपको उस पर क्लिक करके वहाँ छोड़ देंगे तो वो वहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर आपको गूगल क्रोम के लिए भी बता दूँ, जैसे क्रोम पे गया, क्रोम पे मैं क्लिक करूँगा तो न्यू क्रोम के लिए भी न्यू टैब का ऑप्शन मिल जाएगा कि क्रोम की टैब खोलना हो तो वो खुल जाए आपकी। जीमेल क्या होगा तो जीमेल के लिए आपको वॉइस सर्च और सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा। यूट्यूब के लिए होगा तो यूट्यूब के शॉर्ट्स, सर्च, सब्सक्रिप्शन, एक्सप्लोर खुल जाए वो कर सकते हैं। मैप में जाएंगे तो मैप में होमवर्क कर सकते हैं, या जीमेल पे जाएंगे तो आप यहाँ पर कंपोज भी कर सकते हैं। तो मतलब कि आपको यहाँ पर हर तरह के से वर्क आप अपने हिसाब से उसको या ऐड करके उसको रख सकते हैं, ताकि आप अपने जो भी टास्क हैं बस ही बहुत ही इजीली कर सके। तो ये फीचर तो मुझे पसंद बहुत है यार। सिंपली आपको किसी भी ऐप पे बनाना है तो यहाँ क्लिक करना है, उस पर क्लिक करके रखना है तो उसके शॉर्टकट ऑटोमेटिक दिख जाएंगे। आपको जो बनाना है आप उस पर क्लिक करके यूँ ड्रैग कर देंगे तो वो बन जाएगा। नीचे आपको ऐप का साइन मिल जाएगा जिस ऐप का आपने बनाया है, और बाद में बड़े इजीली आप क्विकली उसको यूज़ कर सकते हैं। लाइक मैंने ये न्यू टैब का बनाया तो न्यू टैब खुल गया, मिस कॉल बनाया तो मिस कॉल आ जाएगी, न्यू कन्वर्सेशन बनाया तो कन्वर्सेशन आ जाएगी, फोटोज़ बनाया तो फोटोज़ खुल जाएगी क्लिक करने के लिए, वीडियोज़ बनाया तो वीडियोज़ के लिए खुल जाएगा। तो ऐसे ही सारी ऐप्स यहाँ पर वर्क करेगी। जो गैलरी का बनाया है फोटोज़ को सर्च करने के लिए तो ये यहाँ पर खुल जाएगा। तो ये ऐसे वर्क करता है। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you, धन्यवाद। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल Subscribe करना ना भूलें, और साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, ताकि जैसे ही मैं ये वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो thank you दोस्तों।